Very good morning, 16 July और स्वागत है आप सभी का Current Affairs के MCQ सेशन में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का इस सेशन, और इस सेशन स्टार्ट करने से पहले हम लोग चर्चा कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ पर। देखिए, इसमें पहली इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये है, आपको याद होगा कि आर्मी ने कुछ समय पहले अभी 89 मोबाइल ऐप्स बैन किए थे, ठीक है, इसमें फेसबुक भी शामिल था। तो उसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने डिसीजन लेते हुए ये कहा है, जो हमारी पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं उन पैरामिलिट्री फोर्सेस के पास फेसबुक जो है पूरी तरीके से क्या कर दिया जाएगा, बैन कर दिया जाएगा। अब बात करें अगर पैरामिलिट्री फोर्सेस क्या है, तो पैरामिलिट्री फोर्सेस जैसे आपका यानी आईटीबीपी हो गया, बीएसएफ हो गया, ठीक है, सीआईएसएफ हो गया, तो ये सारी पैरामिलिट्री फोर्सेस पर्सनल लेवल पर इवन सर्विस लेवल पर किसी भी तरीके से फेसबुक का इस्तेमाल नहीं करेंगे। सेकेंड न्यूज़ ये है कि मालदीव अभी हाल ही में एशियन कंट्री में एक ऐसा कंट्री बना है जिसने अपने इंटरनेशनल बॉर्डर्स को ओपन कर दिया है, क्योंकि प्रेजेंट टाइम पर जो कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन चल रही है उसको ध्यान में रखते हुए जो मालदीव के प्रेसिडेंट हैं इब्राहिम सोली, तो उन्होंने कहा है कि हम अपने इंटरनेशनल बॉर्डर्स को खोल देंगे और साथ-साथ में उन्होंने कहा है कि हम पूरी सेफ्टी और गाइडलाइंस के साथ काम करेंगे। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि मालदीव की जो गवर्नमेंट है वो पूरी तरीके से टूरिस्ट पर डिपेंड है, तो कोविड नाइन्टीन के दौरान टूरिस्ट काफ़ी ज़्यादा इफेक्टेड हुआ है। तो इसके चलते सभी चीज़ों को गाइडलाइन में ध्यान रखते हुए मालदीव ने अपने इंटरनेशनल बॉर्डर्स को ओपन कर दिया है। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि ExamShala को आप फॉलो कर सकते हैं वेरियस सोशल मीडिया साइट्स पर, जैसे कि टेलीग्राम है, यहाँ पर लिंक दिया हुआ है ExamShala, और साथ साथ में फेसबुक इवन यूट्यूब पर भी मिलेंगे आपको डेली अपडेट, और ये अपडेट आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। अभी हमारा ऐप भी आ गया है, गूगल प्ले स्टोर्स पे जाके आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं, इवन साथ साथ में उस पर भी ऑनलाइन क्लासेस अवेलेबल होंगी। तो बढ़ते हैं हम लोग MCQ वाले पार्ट पर, और MCQ वाले पार्ट्स में हम लोग डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन ये है कि किस कंट्री ने भी हाल ही में 5G equipment supply करने वाली कंपनी थी जिसका नाम हुआवेई था। ये एक चाइनीज़ कंपनी थी और इसको पूरी तरीके से बैन कर दिया है किस कंट्री ने कि वो 5G equipment supply नहीं करेगी, ठीक है, टेलीकॉम कंपनीज को। तो ये किसने काम किया है? ये किया है यूनाइटेड किंगडम ने। ये चीज़ याद रखना है आपको कि यूनाइटेड किंगडम ने पूरी तरीके से 5G technology से रिलेटेड जो हुआवेई कंपनी है उसको बैन कर दिया है। अभी ये अनाउंसमेंट किया गया है किसकी तरफ से? जो यूके प्राइम मिनिस्टर हैं बोरिस जॉनसन, उन्होंने ये अनाउंसमेंट किया है। उन्होंने कहा है कि हम पूरी तरीके से जो चाइनीज़ इक्विपमेंट्स कंपनी बना रही है हुवाई, हम उसको बैन करेंगे। ऐसा आरोप इसलिए लगाया जा रहा है क्योंकि माना जा रहा है कि कई कंट्रियों के साथ द्वारा कि कोविड नाइन्टीन जो फैलाया गया है वो चाइना के द्वारा फैलाया गया है, तो इसलिए ये डिसीजन लिए जा रहे हैं। आगे बढ़ते हैं यानी क्वेश्चन नंबर सेकेंड पर। तो क्वेश्चन नंबर सेकेंड में आपसे पूछा है कि P seven heavy drop system, P seven heavy drop system ये किसके द्वारा डेवलप किया गया है, ठीक है। तो देखिए इसका सही आंसर जान लेते हैं, फिर इसके डिटेल के बारे में हम लोग अच्छी तरीके से चर्चा करते हैं। तो सबसे पहला है यानी डीआरडीओ, डीआरडीओ के द्वारा ये चीज़ डेवलप की गई है। अब इसके डिटेल से हम लोग चर्चा करते हैं। यानी डीआरडीओ मतलब defence research and development organisation, इसने भी हाल ही में P seven heavy drop system को डेवलप किया गया है। और ये पी सेवन जो हैवी ड्रॉप सिस्टम है, ये देखिए यहाँ पर एयरक्राफ्ट है एक I L seventy six aircraft, उसके द्वारा वहाँ जो फ्लाइट से ये हैवी सिस्टम क्या किया जाता है, नीचे गिराया जाता है, ठीक है। तो ये पूरी तरीके से पहला एक इंडिजीनियस मैन्युफैक्चर सिस्टम है जो एल एन टी के द्वारा बनाया गया है, ठीक है। ये चीज़ याद रखना है आपको, डीआरडीओ ने डेवलप किया है। अब थोड़ा सा हम डीआरडीओ के बारे में जान लेते हैं कि डीआरडीओ कब बनी थी। तो डीआरडीओ का फॉर्मेशन हुआ था 1958 में। हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में। अच्छा, आप यहाँ पर एक क्वेश्चन बताइएगा कि जो ये डीआरडीओ है कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत काम करती है, फटाफट इसे कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा, ठीक है। तो आपको समझ में आए, यानी <clears throat> ये है P seven heavy drop system किसके द्वारा डेवलप किया गया है। आगे बात करते हैं यानी क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपसे पूछा है कि इंडिया भी हाल ही में 15 जुलाई को किसके साथ समिट हेल्ड करेगा, ठीक है। वर्चुअल समिट होगी ये, क्योंकि कोई भी फिजिकल समिट इस समय नहीं हो रही, तो वर्चुअल समिट 15 जुलाई को किसके द्वारा हेल्ड की गई है, तो ये हुआ है यूरोपियन यूनियन। तो इंडिया और यूरोपियन यूनियन के बीच में वर्चुअल समिट हुई थी, ठीक है। इसके बारे में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इसे अटेंड किया था और इसमें खासकर चर्चा हुई कि पोस्ट कोविड नाइन्टीन यानी कोविड नाइन्टीन के बाद हम इकोनॉमी को किस तरीके से रिकंस्ट्रक्शन कर पाएंगे, इस पर काफ़ी अहम चर्चा हुई है। चलिए यहाँ पर आपको बता देते कि इंडिया यूरोपियन वर्चुअल समिट्स इसके बारे में क्या रिलेशंस हैं, क्या इस बारे में डिटेल से अगर आप जानना चाहते हैं तो ExamShala की यूट्यूब चैनल पे अंकिता मैम के द्वारा बनाए गए इंडिया यूरोपियन वर्चुअल समिट्स के बारे में एक वीडियो है, उसको जाकर आप देख सकते हैं, तो वहाँ आपको डिटेल से जानकारी मिल जाएगी। आगे बात करते हैं यानी क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आपसे पूछा है कि वर्ल्ड जो यूथ स्किल्स डे है वो कब एब्जॉर्ब किया जाता है, ठीक है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, इसका सही आंसर क्या है, 15 जुलाई। तो 15 जुलाई को वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे ये एब्जॉर्ब किया जाता है। अच्छा, वर्ल्ड यूथ स्किल जो एब्जॉर्ब किया जाता है, तो इस बार की जो फिफ्थ एनिवर्सरी थी इस दौरान प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने जो नेशंस को एड्रेस करते हुए कहा कि यूथ में सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है वो है स्किल्स की। स्किल्स के साथ साथ उन्होंने तीन चीज़ों का कॉन्सेप्ट दिया, स्किल्स, री स्किल्स, है ना, री स्किल्स और अप स्किल्स। यानी स्किल्स खो चुके हैं तो उसको री स्किल्स करें और साथ साथ में आप अपनी स्किल्स को क्या करें, बिल्डअप करें, आप अपनी स्किल्स को बढ़ाएं। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखना है आपको कि री स्किल्स, अप स्किल्स और स्किल्स का कॉन्सेप्ट दिया गया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा। आगे बात करते हैं यानी क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पर। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में आपसे पूछा है कि अभी हाल ही में वर्चुअली एक एड्रेस किया जाएगा, एक मीटिंग एड्रेस होगी, किसके द्वारा? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा। किस चीज़ की? यूनाइटेड नेशंस की सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी पर ऑन द 17 जुलाई। तो किस इंस्टीट्यूट की यहाँ पर मीटिंग एड्रेस करेंगे prime minister Narendra Modi, virtually address करेंगे इस चीज़ को। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है इकोसोक। इकोसोक क्या है? इकोसोक है यानी United Nation Economic and Social Councils. ठीक है, तो इस पे जो चर्चा होगी वो चर्चा इसलिए होगी कि हम post Covid nineteen, in Covid nineteen के बाद जो मल्टीलेटरलिज्म को पूरी तरीके से बढ़ावा दें। ठीक है, मल्टीलेटरलिज्म को पूरी तरीके से बढ़ावा दें, इस पर चर्चा होगी खासकर। अगर इकोसोक की बात करें तो इकोसोक एक प्रिंसिपल ऑर्गेनाइजेशन है किसका? यूनाइटेड नेशंस का, जो कि काम करता है पूरी तरीके से कहाँ पर? Social, economic and cultural activities में। कहीं पर भी अगर सोशल और इकोनॉमिक कल्चर एक्टिविटी को बढ़ावा देना होता है किसी नेशन में, उस पर। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में। यहाँ पर याद रखना है हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यूयॉर्क में। और इसका फॉर्मेशन हुआ था कब? 1945 में। हेड इस समय कौन है? मोना जुल। ठीक है, तो याद रखना है इकोसोक फुल फॉर्म याद रखिएगा, हेडक्वार्टर कहाँ है, स्टैब्लिशमेंट कब हुआ था, ठीक है, ये चीज़ याद रखना है आपको। आगे बात करते हैं यानी क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपसे पूछा है कि अभी हाल ही में हमारे जो एचआरडी मिनिस्टर हैं जिनका नाम है रमेश पोखरियाल निशंक, इन्होंने अभी हाल ही में एक डिजिटल एजुकेशन को ध्यान में रखते हुए एक प्लेटफॉर्म जारी किया है, उसका नाम क्या है आपको, ठीक है, तो उसका नाम क्या है ये आपको बताना है। तो ये इसका नाम है सही में प्रज्ञता। ठीक है, तो प्रज्ञता जो है ये एक प्लेटफॉर्म है जिसको अभी हाल ही में ministry of human resource development ने क्या किया है, इसकी एक गाइडलाइन जारी की कि हम किस तरीके से प्लेटफॉर्म पर डिजिटल एजुकेशन को बढ़ावा दें। ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि प्रेजेंट टाइम पर 240 मिलियंस स्कूल्स जो चिल्ड्रंस हैं उनका कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ा है उन पर, उनकी सिलेबस पर, उनकी पढ़ाई पर। ठीक है, तो उसको ध्यान में रखते हुए कोविड नाइन्टीन के दौरान ही डिजिटल एजुकेशन को किस तरीके से बढ़ावा दिया जाए, इस पर यहाँ पर ये गाइडलाइन इस प्रज्ञता प्लेटफॉर्म पर जारी की गई। आपको याद होगा एक दीक्षा प्लेटफॉर्म था टीचर्स ट्रेनिंग वगैरह के लिए, तो उसमें भी इसको इंक्लूड किया गया, उसे भी इसमें इंक्लूड किया गया है। तो ये चीज़ याद रखना है आपको। बाकी आगे हम बात करें अगर national council and research, national council of educational research and training institute, ये एक एकेडमिक कैलेंडर लॉन्च करेगा कि वन टू ट्वेल्व जो हमारे स्टूडेंट हैं उनको कितने टाइम की क्लासेस प्रोवाइड की जाएंगी, वन डे में, वीकली में, किस तरीके से, तो उसका एक कैलेंडर जारी, जारी करेगा और वो सारी क्लासेस डिजिटल डिवाइस पर एक्सेस की जा सकती हैं। ठीक है, तो प्रज्ञता प्लेटफॉर्म के बारे में याद रखना है किसके द्वारा लॉन्च किया गया है और क्या है ये। आगे हम बात करते हैं यानी क्वेश्चन नंबर सेवन पर। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे पूछा है कि अभी हाल ही में कोल माइनिंग जो एक लिंक प्लांट पोर्टल डेवलप किया गया है, एक वेबसाइट डेवलप की गई है, उसका नाम आपको बताना है। तो इसका नाम है परिवेश। परिवेश एक, एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जो मिनिस्ट्री ऑफ कोल के द्वारा डेवलप किया गया है। इसमें क्या होगा, पूरी तरीके से आप ऑनलाइन सबमिशन कर सकते हैं, यानी आपको कोई ब्लॉक, को, कोल ब्लॉक आवंटन लेना, उसकी मॉनिटरिंग करनी है, कैसा चल रहा है, कब हमें इसकी प्रपोजल मिलेगी, तो सारी चीज़ें ऑनलाइन सबमिशन के द्वारा होंगी। और ये एक सिंगल विंडो हब होगा जहां पर कोई भी कंपनी यानी कोल, अ, जो कोल प्रोड्यूस करने के लिए आवंटन किए जाते हैं उसमें ये ऑनलाइन सबमिशन कर सकती है। ठीक है, यहाँ पर एक चीज़ आपको याद रखना है कि जो परिवेश है ये मिनिस्ट्री ऑफ कोल के द्वारा क्या किया गया है, डेवलप किया गया है। इसमें मिनिस्ट्री ऑफ कोल इस समय किसके पास है, तो ये है प्रहलाद वेंकटेश जोशी। याद रखना है आपको, Prahlad Venkatesh Joshi, ministry of coal. ठीक है, इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी क्या है ये आप कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए। प्रहलाद जोशी, प्रहलाद वेंकटेश जोशी, इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी क्या है ये आपको कमेंट सेक्शन में मेंशन करना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट। तो क्वेश्चन नंबर एट में आपसे पूछा है कि पोबा रिजर्व फॉरेस्ट, ये Poba reserve forest present time पर कौन से स्टेट में है ये आपको बताना है, और ये प्रेजेंट टाइम पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में क्या कर दिया जाएगा, अपग्रेड कर दिया जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या है, इसका सही आंसर है आसाम। आसाम में पोबा फॉरेस्ट रिजर्व फॉरेस्ट है और रिजर्व फॉरेस्ट को अब वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में अपग्रेड कर दिया जाएगा। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का मतलब होता है यानी एक कुछ ऐसी स्पीसीज जो पूरी तरीके से यानी उनकी संख्या लिमिटेड हो गई है और उनको बहुत ज़्यादा कंजर्वेशन की ज़रूरत है, तो वहाँ पर उस जगह को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बना दिया जाता है। ठीक है, आगे बात करते हैं यानी क्वेश्चन नंबर नाइन पर। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में आपसे पूछा है अशोक लवासा। अशोक लवासा को अभी हाल ही में न्यू वाइस प्रेसिडेंट बना दिया गया है किस इंस्टीट्यूट का? तो इसका सही आंसर है एडीबी यानी एशियन डेवलपमेंट बैंक का। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक का अभी हाल ही में वाइस प्रेसिडेंट जो चुना गया है वो अशोक लवासा को चुना गया है और ये अभी तक एक इलेक्शन इलेक्शन कमिश्नर थे इंडिया में, अब इन्हें एडीबी का वाइस प्रेसिडेंट बना दिया गया। ये किसको सक्सीड करेंगे? ये सक्सीड करेंगे दिवाकर गुप्ता को। एशियन डेवलपमेंट बैंक जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? हेडक्वार्टर है फिलीपींस की राजधानी मनीला में। ठीक है, इसका एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ था ये आप कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए और इसके हेड कौन है प्रेजेंट टाइम पर ये भी आप कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए। क्वेश्चन नंबर टेन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन में आपसे पूछा है कि इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो पूरी तरीके से पहली तरी पहली बार contactless fully contactless car parking के लिए जाना गया है, यानी कहाँ पर किस इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ये इंट्रोड्यूस की गई है फुल्ली कॉन्टैक्टलेस कार पार्किंग। तो इसका सही आंसर है क्या? हैदराबाद। हैदराबाद में हैदराबाद कॉन्टैक्टलेस हैदराबाद में कॉन्टैक्टलेस पार्किंग कार पार्किंग को इंट्रोड्यूस किया गया। ये इसलिए किया गया जो प्रेजेंट टाइम पर कोविड नाइन्टीन है, कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए जो पैसेंजर और विजिटर हैं इनमें सेफ्टी पूरी तरीके से फॉलो करते हुए ये कॉन्टैक्टलेस कार पार्किंग इंट्रोड्यूस की गई। ये चलाई जाएगी किसके द्वारा? यानी जो फास्टैग है उस फास्टैग के तहत जो वन नेशन वन टैग का एक प्रोग्राम चलाया गया था उसके अंतर्गत ये कार पार्किंग अपने आप कॉन्टैक्टलेस पार्किंग बनाई जाएगी। अच्छा, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़, जो हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट है इसका नाम क्या है? तो इसका नाम आपको याद रखना है राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। ठीक है, आगे बात करते हैं, यानी आज स्टैटिक जीके में हम लोग डिस्कस कर रहे थे यानी उत्तराखंड के बारे में। तो उत्तराखंड में हम लोग डिस्कस करेंगे आज लेक। तो यहाँ पर है पहली चीज़ रूपकुंड लेक, यानी जिसको सिल्कटन लेक्स के नाम से भी जानते हैं, भीमताल लेक्स, दोधीताल, नैनीताल और नुकुची ताल और यहाँ पर सतताल। रिवर, बहुत सारी रिवर है यहाँ पर, यमुना है, टोंस है, सरयू रिवर, रामगंगा, पिंडार, नयार, नंदकिनी और मंदाकिनी, अलकनंदा, भागीरथी, भैलगंगा, धौलीगंगा, घरवाल, गंगा और गौला रिवर, काली रिवर्स, ये सारी रिवर्स वहाँ पर हैं। डैम जो इम्पोर्टेंट है वो आपको याद रखना है कि टिहरी डैम बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी क्वेश्चन पूछा जाता है, भागीरथी रिवर पर है। ठीक है, रामगंगा रामगंगा रिवर पर है, रामनानी राम रानी डैम ये है गोला रिवर पर। ठीक है, तो ये डैम आपको याद रखना है। आगे किसके डिटेल के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे।
अगले सेशन में, अगले उस पे पार्ट पर। तब तक बने रहिए ExamShala के साथ और वॉच करते रहिए videos. Thank you, thank you for listening and God bless you all.